नमस्कार, एनकाउंटरमध्ये आपलं स्वागत। एनकाउंटरमध्ये आज आपल्यासोबत आहे बीजेपीचे दिग्गज नेते Subramanian Swamy जी। स्वामी जी, आपका स्वागत है एनकाउंटर में।
जी।
अभी आप हमेशा सुर्खियों में रहते हैं, ऐसा क्यों?
<laughs> फिर आपका बिजनेस कैसे चलेगा, मैं नहीं करूँगा तो। <laughs> सब हमारे पॉलिटिशियंस, पत्रकार दोनों इस लोकतंत्र के लिए मिलकर काम करना चाहिए।
अभी आपने राहुल Gandhi के ऊपर एक बड़ा आरोप लगाया, लेकिन उन्होंने भी आपको चैलेंज कर दिया कि आप ही की सरकार है, चाहे तो जेल में डाल दे, इंक्वायरी करें।
जी जी। <laughs> पहले मैंने आरोप नहीं लगाया, मैंने जो दस्तावेज इन्होंने कंपनी सेक्रेटरी और डायरेक्टर के नाम पर ब्रिटिश गवर्नमेंट को पेश किया है, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने डाउनलोड करके प्रेजेंट किया है। Congress के तरफ से किसी ने नहीं कहा कि ये फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स हैं। वो कहते हैं कि टाइपिंग मिस्टेक हुई है। टाइपिंग मिस्टेक हुई है तो इसको सिद्ध करना चाहिए, क्योंकि एक बार 2003 में उन्होंने कहा कि मैं इंडियन सिटीज़न हूँ, उसके बाद उन्होंने British citizen, British citizen, British citizen, आखिर में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस कंपनी का डिसोल्यूशन के लिए ऑर्डर दिया और ये कंपनी बंद हुआ। उस समय भी जब इन्होंने ये फाइल किया गया, इन्होंने राहुल Gandhi ने ये कहा कि वो ब्रिटिश सिटीज़न है, तो पाँच साल के लिए उन्होंने लगातार कहा कि मैं ब्रिटिश सिटीज़न हूँ, तो उनको खुलासा देना चाहिए। टाइपिंग मिस्टेक है तो सारा जो फाइल्स हैं इसकी वो पेश कर देना चाहिए, क्योंकि कंपनी सेक्रेटरी होने के नाते इनका दस्तखत होगी या उन्होंने एक अंडरटेकिंग दी होगी कि ये सारी जानकारी मेरे ज्ञान के अनुसार सच है। तो ये मुझे क्यों कहते हैं कि तुमने आरोप लगाया? मैं कहता हूँ तुम्हारी दस्तावेज मैंने पेश की है, इस दस्तावेज को आप नकली नहीं कहते हो, फोर्जरी नहीं कहते हो, तो फिर ये कैसा आ गया कि आप ब्रिटिश सिटीज़न हैं? यदि आप ब्रिटिश सिटीज़न नहीं हैं तो फिर आपने इंग्लैंड में कंपनी कैसा खोला हमारी फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज के अधिकारी को बताए बिना? फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट सब राजनीतिज्ञों के लिए अप्लाई करती है, और जो आपने लोकसभा में अपनी एसेट्स और शेयर्स और डिबेंचर्स की जो स्टेटमेंट्स दी थी उसमें आपने इसका कोई जिक्र नहीं किया, तो उसमें आपने झूठ बोल दिया। अभी ये परेशान कर रहे हैं स्मृति ईरानी को कोर्ट में Congress वाले, क्योंकि वो उन्होंने कह दिया कि मैं येल गई थी, गई थी तो परंतु डिग्री नहीं ली। अब उसके लिए उन्होंने हंगामा खड़ा किया। यहाँ तो सबसे भयंकर, यानी उन्होंने क्रिमिनल नेग्लिजेंस यानी अपराध किया है कि उन्होंने हमारी फॉरेन एक्सचेंज अथॉरिटीज को नहीं बताई। तो मेरे ऊपर कहते हैं कि आरोप है, सिद्ध करो या जेल भेज सकते हो तो जेल भेजो। अरे सिद्ध हो जाएगा तो जेल भेजना ही है, तुम्हारी अनुमति की जरूरत नहीं है।
नहीं, जैसे कि ब्रिटिश सरकार का भी कहना है कि इस नाम का कोई नहीं है टाइपिंग एरर
कहाँ कहा? एब्सोल्युटली कहीं नहीं कहा। किसी ने आपको बताया तो झूठ बताया है।
कुछ मीडिया में ऐसी रिपोर्ट आ रही।
मीडिया में, मीडिया में सब सच्ची आते हैं। आप मुझे बताइए किस मीडिया में आई है? यही है पर समस्या। उन्होंने ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इकोनॉमिक टाइम्स ने पूछने पर कहा कि ये डॉक्यूमेंट्स जेन्युइन है। अब वो सिटीजन है नहीं है, ये तो हमारी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज की काम नहीं है। उन्होंने दिया है, शपथ लिया है कि ये सारे सच है, हमने विश्वास करके वह छाप दिया है।
चलो, राहुल Gandhi का तो समझ में आता है कि वो विपक्ष में है, लेकिन आपने अरुण जेटली को भी निशाना बना दिया।
नहीं, मैं निशाना नहीं बनाया। कैसे निशाना बनाया मैंने? ये तो आपका, आप पत्रकार लड़ाई पैदा करने चाहते हैं तो ऐसे बोल देते हैं। कौन सी बात मैंने कही जो निशाना बनाया? मैंने इतना ही कहा था कि उन्होंने जिस पॉलिसी से ब्लैक मनी वापस लाने का तो उससे आएगा नहीं, जो मैंने छः पॉइंट्स दिए हैं उसी पर आ सकती है, ये मेरी राय है। और उन्होंने मेरी बात सुनी नहीं। इतना कहा, इसमें क्या निशाना का सवाल है? आप तो समझते हैं कि कोई यहाँ देश में तानाशाही चल रही है कि सब लोग सलाम भरते बैठे रहेंगे। मैंने, मुझे पूछा गया कि ब्लैक मनी क्यों नहीं आया, आपने इतना प्रचार में कहा था। मैंने कहा वो छह कदम मैंने प्रधानमंत्री को लिख कर दिया, जेटली ने माना नहीं, इसको निशाना बना दिया। ये है शरारत अब की मीडिया की।
जैसे कि ब्लैक मनी और इन्फ्लेशन का जो जो बात है, तो आपको लगता है कि ये दोनों इश्यू को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट फेल हुई है? क्योंकि जिस तरह की बातें कही गई थी इलेक्शन के पहले लोकसभा,
नहीं जी, फेल तो नहीं हुए, पहले से तो बहुत अच्छा है आप, क्योंकि जो छोड़कर गए यूपीए उसके, उसको ठीक करना है। जैसे ये रघुराम राजन है, ये तो इंटरेस्ट रेट को इतना ऊंचा थोड़ा कम किया क्योंकि मैंने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखा इसको निकाल दो, या इंटरेस्ट रेट कट होना चाहिए, रघुराम राजन कट होना चाहिए, इनमें से दो होना चाहिए, तो उन्होंने किया, बट बहुत कम किया। आज उनका बयान आया है इकोनॉमिक टाइम्स में कि हमारे देश में पब्लिक इन्वेस्टमेंट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट बहुत कम हो गए हैं। ये इसीलिए कम होंगे कि ब्याज का रेट इतना हाई है, उसको कम करना चाहिए।
इनटॉलरेंस आजकल एक इश्यू पूरे देश में चल रहा है, आपको लगता है कि वाकई में ऐसा है?
नहीं, वो इंटॉलरेंस, Hindu कभी इंटॉलरेंट नहीं हो सकता। अस्सी परसेंट हमारे देश Hindu है और यहाँ पारसी आए थे, उनको हमने देखभाल की, दुनिया भर में उनकी मार काट हुई थी।
सबसे ज़्यादा शोषण और नरसंहार हुई यहूदियों के साथ, वो हिंदुस्तान में आकर यहाँ बसे, उनके लिए हमने यहाँ Hindu लोगों ने उनकी बनाकर दी थी उनकी सिनागॉग। और जब इसराइल बनी तो पहला प्रस्ताव तो हमें धन्यवाद देने का प्रस्ताव था। और जब अंग्रेज छोड़कर जा रहे थे, उन्होंने पारसी से पूछा कि आप इतना छोटे समुदाय हैं, हम आपके लिए रिजर्वेशन दें कि नहीं? उन्होंने कहा हिंदुओं ने हमें दस हज़ार साल के लिए देखभाल की है, तो अब तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, तुम जाओ। तो ऐसा हमारी परंपरा है, हम कैसे इंटॉलरेंट हो सकते हैं? हम एकमात्र धर्म है दुनिया में जो कहते हैं कि सब धर्मों से भगवान प्राप्त हो सकती है। क्रिश्चियन नहीं कहते हैं, मुस्लिम नहीं कहते हैं। तो इसीलिए हम कहना कि हम हिंदूवादियों को कहना कि तुम इंटॉलरेंट हो, ये तो बेकार है। कौन सी इंटॉलरेंट बात है? दुनिया भर की इंटॉलरेंस हुई है, उस समय तो ये सब लोग चुप थे। जो नरसंहार हुई थी सिखों के साथ जब चुप थे। इमरजेंसी क्या टॉलरेंस था? वो तो महा इंटॉलरेंस था। तो इसीलिए मैं तो हजार का देख सकता हूँ कितने लोगों को नौकरी से निकाला गया क्योंकि वो संघ से आरएसएस से जुड़े हुए थे। वो इंटॉलरेंस नहीं था। तब ये कहाँ बोले? मैं खुद दो प्रोफेसरशिप से मुक्त हुआ, यानी निकाला गया था, यानी कोर्ट ने वापस कर दी थी मुझे, लेकिन इन्होंने तो किया था। क्यों? क्योंकि मैं सोवियत रूस का खिलाफ था। सारे सोवियत रूस की, जहाँ सोवियत रूस में तो कोई डेमोक्रेसी थी नहीं, और आ, मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी प्रोफेसर से निकाल दिया था, आईआईटी से निकाल दिया था, क्योंकि मैंने कहा सोशलिज्म हमारे देश में काम नहीं करेगा। ये सारी बातें हैं, लोग भूल जाएंगे, भूल गए हैं। हमने कोई ऐसा काम नहीं किया। ये जो डेमोन्स्ट्रेशन किया, किसी को रोका, अवार्ड वापस किया, किसी को जेल में डाला। तो ये इसीलिए ये तो सब बनावटी है, क्योंकि वो डरते हैं कि हम जम जाएंगे तो फिर बहुत सालों के लिए बीस पच्चीस साल हमारी सरकार चलेगी। इस डर में आज वो अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों के आवाज़ों के अनुसार अनुकूल, मैं नहीं कह रहा हूँ कि उनके कहने पर कर रहे हैं, पर उनके अनुकूल बोल रहे हैं, क्योंकि ये जो भी करते हैं वह विदेशी अखबारों में छपता है।
आपको लगता है कि 20-25 साल सरकार चलेगी जैसे आपने अभी कहा?
मैं तो समझता हूँ जिस ट्रेंड देख रहा हूँ मैं, आप, आप तो ये दिल्ली और बिहार के सोच रहे होंगे, तो मैं बता रहा हूँ कि जहाँ तक लोकसभा का है, हम बीस पच्चीस साल चलेंगे।
आता वेळ झाली आहे एक ब्रेकची. ब्रेकनंतर आपण पुन्हा चर्चा करूया Subramanian Swamy बरोबर.